एक दिन चमपा और चमेली नाम की दो सहेलिया जंगल के रास्ते गुज़र रही थी तब यह उन्हें एक इच्छादारी नागन दिखाई देती है उस नागन के पास सोनी और चांदी से बने दो फ्रोक मुझूद थे साथी नागन के सामने बहुत सारी गरी बच्चे जमीन पर बैठे हुए थे कहो तुम सब को क्या चाहिए नागन दिदी हमें रोज भूका रहना पड़ रहा है साथी हमारे पास पढ़ने निकले के लिए अच्छे कपड़े भी नहीं है ये देखों कई सालों से यही फटे पुराने कपड़े पहन कर अपना गुजारा कर रहे है नागन दिदी सबसे पहले हम पेट भर खाना के लादो हमें बहुत भुग लगी है ठीक है मैं अभी तुम सब के लिए स्वादश खाना प्रकट करती हूँ उसके बाद नागन सोने की फ्रॉक पर लगा बटन दबा देती है और अगले ही पल सोने की फ्रॉक के अंदर से धेर सारे खाने की चीजें प्लेट भर आना शिरू हो जाती है ये देख सभी बच्चे खुश होते हैं उसके बाद वो सारे बच्चे पेट भर खाना खाती हैं अब मैं तुम सब के लिए सुन्दर कपड़ों का इंतजाम करती हूँ उसके बाद नागिन चांदी की फ्रॉक पर लगा बटन दबा देती है और उसके अंदर से धेर सारे संदर कपड़े बाहर गिरने लगती हैं देखते ही देखते वहाँ कपड़ों का धेर लग जाता है उसके बाद नागिन का शिक्र यादा कर वो बच्चे कपड़े लेकर वहाँ से चले जाती हैं अरे वाई ये दोनों सोनों चांदी की फ्रॉक तो बहुत ही कमाल की हैं अगर ये फ्रॉक हमें मिल जाए तो इनका इस्तमाल करके कुछी दिनों में हम अमीर बन सकते हैं हैं तुने इस सही कहा फिर देर किस बात की चलिस नागिन से दोनों फ्रॉक छीन लेते हैं अरे ये इच्छाधारी नागिन है इच्छाधारी नागिन बहुत कहतर नाक होती है हमें सुच समझ कर अपनी चाल चलनी होगी फिर वो दोनों रात होने का इंतजार करने लगती है रात होती ही जब नागिन खाना खाकर अपने बिस्तर पर लेट जाती है तब ही वो दोनों उ नाकल होकर उस पर लोही की रोट से हमला कर देते हैं देखते ही देखते नागिन बेहोश होकर घायल हो जाती है फिर वो दोनों नागिन के घर पर रखी सोने और चांदी की फ्रॉक चुरा कर वहां से भाग जाते हैं फिर अगले दिन वो दोनों सोने की और चांदी की फ्रॉक से देर सारा खाना और कपड़े प्रकट करके बाजार में बेचना शुरू कर देते हैं जिससे उन दोनों का देर सारे पैसे मिलने लगते हैं दूसरी तरफ अपनी दोनों जादूई फ्रोग गाये देख नागिन बड़ी परिशान हो जाती है नागिन उदास बैठी थी कि मैं तो मैं खाना खिला नहीं सकती किसी ने मेरी दोनों जादूई फ्रोग चुरा ली हैं अरे ये तो बहुत बुरा हुआ जादूई फ्रोग के ना होनी की वज़से मुझे भी भूकर रहना पटा है मैं सिर्फ जादूई फ्रोग से निकला हुआ ही खाना खा सकती हूँ अ ना ही पड़ेगा लेकिन मैं क्या करू मेरे पास रूप बदलने की शक्ती नहीं है अगर मैं इस जंगल से बाहर निकल कर इंसानों के बीच गई तो इंसान मुझे मार डालेंगे आप चिंता मत करिये हम सब मिलकर इस चोर का पता लगाएंगे इस तरहा नागिन को दिलासा दे वो दोनों उस वक बाजार में कपड़े बेच रही थी अरे वो दोनों चोरनी है कुछ माहिनों पहले इने पुलस वाले पकड़ कर ले गए थे इन दोनों ने जीवन में कभी कोई अच्छा काम नहीं किया लेकिन अचानक ये दोनों यहां पर कपड़े क्यों बेच रही है और इनके पास इतने सुन्दर कपड़े कहां से आए? मुझे तो लगता है इन दोनों ने ही नागिंदीदी की सोने चांदी की फ्रॉक चुराई है चलो इन पर नज़र रखते हैं उसके बाद वो सभी लड़कियां चमपा और चमेली पर नज़र रखना शुरू कर देते हैं फिर थोड़ी देर के बाद उनके सारे कपड़े बिख जाते हैं आरे वाँ आस तो देर सारे पैसे जमा हो गए अब मुझे भूक लग रही है चलो सोनी की फ्रॉक से दो पिज़ा मंगा कर खाते हैं उसके बाद वो दोनों सोनी की फ्रॉक का बटन दबा देती हैं और अगले ही पल उन दोनों के सामने दो बड़े आकार के पिज़ा प्रकट हो जाते हैं पिर वो दोनों मजे से पिज़ा खाना शुरू कर देती हैं लेकिन तबी सबी लड़कियां उन दोनों को गेर कर खड़ी हो जाती हैं तुम दोनों का खेल खतम हो गए अगर तुम्हें अपनी जान प्यारी है तो यो दोनों फ्रॉक हमारे हवाले कर दो आरे तुम सब कौन हो देखो चुपचाप यहां से भाग जाओ वरना तुम सब की पिटाई हो जाएगी लेकिन अगले ही पल वो सबी लड़कियां चमपा और चमेली पर हमला कर देती हैं देखती ही देखते वो दोनों सहेल यां पूरी तरह घायल होकर जमेन पर केर पड़ती हैं हाई मर गई रे मेरी कमर तुट गई अरे कोई बचाओ मुझे अरे ये लड़कियां बहुत गतरनाक है चल अपनी जान बचा कर भाग यहां से उसके बाद वो दोनों वहां से भाग निकलते हैं फिर सबी लड़कियां सोनी और चांदी की फ्रॉक ले जाकर नागिन को सौब देते हैं इस त अंदपुल नाम की गाओं में विशाका नाम की गरीब लड़की अपने माता पिता के साथ रहती थी विशाका के माता पिता दोनों मजदूरी करते थे वो दोनों अपनी सारी कमाई विशाका की पढ़ाई और उसके रहन सहन में कर्ज कर देते थे फिर एक दिन विशाका बा विशाका की खुबसूरती देख गायतरी इस पर मोहित हो जाती है सुनो बेटी तुम बहुत सुन्दर हो तुमारा नाम क्या है और तुम कहां रहती हो विशाका गायतरी को अपने बारे में सब बता देती है फिर अगले दिन गायतरी अपने पती और बेटे के साथ विशाका के घर पोहन जाती है सुनिए बेहन जी मुझे आपकी बेटी बहुत पसंद है मैं ऐसे अपनी घर की बहु बनाना चाहती हूँ गायतरी की बात सुनकर विशाका के माता पिता की खुशी का ठिकाना नहीं रहता बहन जी आप लोग इतने अमीर हो और हम गरीब मजदूर हैं हम आपको दहेज नहीं दे पाएंगे हमें दहेज नहीं चाहिए हमें तो सिर्फ आपकी बेटी चाहिए उसके बार शादी की सारी बाते तै हो जाती है लेकिन दूसरी तरफ विशाका के पिताजी को शादी में होने वाले खर्चा की सिंता सताने लगती है लड़के वालों ने हमसे दहेज नहीं मांगा लेकिन हमें शादी में बारातियों की खातिरदारी अच्छी तरह करनी होगी उसके लिए बहुत सारे पैसे खर्च होंगे देखिए हमारी सिर्फ एक ही बेटी है और इसकी शादी एक अमीर घर में हुई है मैं तो कहती हूँ हमें अपना घर गिर्वी रखकर कर्ज लेना चाहिए शादी के बाद हमारी बेटी उस घर में राच करेगी इससे बढ़कर हमें और क्या चाहिए तुम ठीक कहती हो मैं आज ही गाउं के लाला से कर्ज ले लेता हूँ उसकी बाद विशाका के पताजी घर को गिर्वी रखकर गाउं के लाला से दो लाक रुपे कर्ज ले लेती हैं पर विशाका के माता पता शादी की तैयारी में जुट जाती हैं लेकिन फिर एक दिन अचानक सड़क पार करते समय विशाका का एक्सिडेंट हो जाता है बहन्जी ऐसा मत करिये हमारी बेटी बहुत ही गुणी है वो आप लोगों का बहुत अच्छे से ध्यान रखेगी और कभी शिकायत का मौका नहीं देगी आरे पागल औरत मैंने तेरी बेटी की खुबसूरती देखकर उसे अपनी बहु बनाने का फैसला किया था लेकिन आप तो बच्छूरत बन चुकी है मैं ऐसी बच्छूरत लड़की को अपने घर की बहु नहीं बना सकती चल जा यहां से दूसरी तरफ इस तरह अपनी जिन्दगी में अचानक ऐसा तूफान से विशाका पूरी तरह तूट जाती है विशाका जब भी अपने माता पिता को रोते हुए देखती तो उसे बहुत दुख होता था मेरे माता पिता के दुखों का कारण मैं हूँ अब तो मेरा चहरा भी बच्छूरत बन गया है पूरी जिन्दगी कोई लड़का मुझ से शादी नहीं करने वाला मैं अपने माता पिता को इस तरह दुखी नहीं देख सकते इसलिए अपने माता पिता को चिन्दा से मुख्च कर दूँगी उसके बाद विशाका आत्मा हत्या करने गाउं के पास वाले समन्दर में पोहन जाती है लेकिन तबी समंदर में रहने वाली एक जलपरी विशाका को देख लेती है तेहर जाओ इस तरह आत्मा हत्या करना बुरी बात है आखिर तुमारे जीवन में ऐसा क्या कष्ट है जो तुम आत्मा हत्या करना चाहती हो विशाका जलपरी को अपनी सारी परेशानी बता देती है विशाका की बात सुनकर जलपरी को बहुत दुख होता है अरे ये बिचारी लड़की तो बहुत परेशान है मुझे इसकी मदद करनी चाहिए उसकी बाद जलपरी अपनी पास एक छोटा सा तीर कमान बाहर निकालकर आस्मान की ओर तीर चला देती है अगले ही पर समंदर के उपर एक बहुत बड़ा इंद्रधनुष तयार हो जाता है साथी वहाँ एक लंबी सीड़ी भी प्रकट हो जाती है अब तुम्हें सेड़ी पर चड़कर इंद्रधनुष पर चले जाओ वहाँ तुम्हें मेरी दू परी सहेलिया रहती है तुम उन दोनों से कहना कि मैंने तुम्हे बेज़ा है फिर वो दोनों तुमारी सारी तकलीफे दूर कर देंगी विशाका फॉरण सेड़ी पर चड़कर इंद्रधनुष पर पोहन जाती है वहाँ मुझूद दोनों परियां उसे वहाँ आने का कारण पूछने लगती है विशाका दोनों को जलपरी के बारे में सब बता देती है उसके बाद एक परि विशाका को महाँ मौझूद जादूई अंडे के अंदर बैठा देती है और अगले ही पर वो अंडा गोल गोल घूमने लगता है थोड़ी ही देर में विशाका राचकुमारियों की तरह खुबसूरत बन जाती है अरे वाँ मैं तो बहुत जादा खुबसूरत बन गई मुझे खुबसूरत बनाने के लिए आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया कोई बात नहीं हम दोनों बहने इसी तरह दुखी लोगों को अद्दुख दूर करती है ये लो ये जादुई पर्स तुम अपने पास रखो इस पर्स में मौझूद पैसे कभी करतम नहीं होंगे इस तरह वो दोनों परियां विशाका की जिन्दगी पूरी तरह बदल देती है उसके बाद वो दोनों विशाका को एक जादुई जाड़ों पर बैठा कर उसे उसके घर तक पहुंचा देती है विशाका की खुबसूरती देख उसके माता पिता दोनों कुशी से उचल पड़ती है फिर कुछ दिनों बाद विशाका की शादी शेहर के एक धन्वान घर में हो जाती है उसके बाद विशाका शादी करके अपने ससुराल चली जाती है और वहाँ खुशी से रहने लगती है बहुत समय पहले परिदेश में सोनिया नाम की एक बहुत शक्तिशाली परी रहती थी फिर एक दिन पर ही अपनी सबी जादूई कपड़े धोकर उन्हें सुखाने के लिए रसी के उपर टांग देती है लेकिन दुपहर में अचानक वहाँ तेज तुफान आ जाता है और उन कपड़ों के बीच टंगा जादूई गउन तुफान के साँ तुड़ जाता है फिर उड़ते उड़ते वो गउन प्रत्वी के एक नदी के किनारे पोहन जाता है अरे वाई यहां का नजारा तो बहुत खुबसूरत है आकरकार मुझे उस पारी से छुटकारा मिली गया अब मैं अपने तरीके से अपनी जिन्दगी जी लूँगा फिर थोड़ी देर के बाद गाउन की कुछ करीब लड़किया नदी में पानी भरने आती हैं तब ही उनकी नजर उस जादूई गाउन पर पढ़ती हैं गाउन को देख सबी लड़किया असचरिया में पढ़ जाती हैं अरे यह गाउन तो बहुती खुबसूरत है आकर यह कैसे आया और यह देखो इस पर देर सारी चमकदार हीरे भी लगे हैं यह हीरे तो बहुती कीमती लगते हैं चलो इस गाउन को उठाकर अपने गाउन ले चलते हैं उसके बाद इस पर लगे हीरे बाजार में बेस्तिंगे जिसे हमारी करीबी दोर हो जाएगी उसके बाद व वो गाउन एक विर्शाल गाउन के रूप में बदल जाता है अच्छा तो तुम सब मुझे पकड़ कर अपने साथ ले जाना चाहती हो तुम सब गंदी लड़की हो तुमारे पुराने कपड़ों से कितनी बदबु आ रही है मुझे दूर हो अरे ये तो बात करने वाला जाद देदो लेकिन वो जादूई गाउन अपनी शक्ति से सबी लड़कियों के बालों में आंग लगा देता है देखते ही देखते सबी लड़कियों के बाल पुरी तरह जल जाते हैं और वो सबी गंजी बन जाती है फिर वो सबी लड़कियां रोती हुए वहां से भाग निकलत उस दिन के बाद से जादूई गाउन उस नदी पर कब्जा कर लेता है जब भी कोई इस नदी में पानी भरने या मचली पकड़ने जाता तो जादूई गाउन उसे डराकर वहां से भगा देता था इस तरहा घमंडी गाउन की वज़र से सबी लोग बहुत परिशान हो गए थे क्योंकि उस इलाके के ज्यादतर लोग नदी से मचलियां पकड़ कर अपना गुजारा करते थे फिर एक दिन ये बात उस राज्य की राजकुमारी को पता चलती है अपनी प्रजा का दुख राजकुमारी से देखा नहीं जाता और वो उस घमंडी गाउन को पकड़ कर महल लाने का फैसला करती है इसके बाद राजकुमारी अपनी सैनिकों के साथ उस गाउन को पकड़ने की लिए नदी किनारे पोहन जाती है मुझे पता चला है कि तू लोगों को परिशान कर रहा है अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी मुझे नहीं बच सकता तू चलो सैनिकों इसको रसियों से बांद कर महन ले चलो मुझे इस तरह बत्तमीजी से बात करने की तुझे हिम्मत कैसे ही मुझे बहुत गुशा आया है राजकुमारी अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा उसके बाद जादूई गाउन अपनी शक्ती से वहां मौझूद सभी सैनिकों को रसी से बांद देता है और उन्हें हवा में उड़ा कर नदी में फैंग देता है अदेख राजकुमारी मैंने तेरी सारी सैनिकों को नदी में फैंग दिया अगर अब तुझे आपको बचाना चाहती है तो जमीन पर घुटने टेक दे और ना क्रगर कर मतसे माफी मांग तब ही मैं तुझे माफ करूँगा लेकिन राजकुमारी अपनी तलवार निकाल कर उस जादूई गाउन पर हमला करने के लिए आगे बढ़ती है तब ही जादूई गाउन राजकुमारी की तलवार को अपने वश में कर लेता है पर जादूई गाउन राजकुमारी की तलवार से उसके दोनों हाथों को काट अरे नहीं ये क्या हो गया इसने तो मेरे दोनों हाथ काट दी अब मैं क्या करूं टहर जाब मैं तेरा सर भी काट दूंगा लेकिन तब भी आचानक वहां सोनियापरी आ जाती है सोनियापरी उसी वक्त अपनी जादूई चड़ी घुमा कर जादूई गाउन के उपर आग पर गया रे मेरी मालकिन कहां से आ गई अरे कोई बचाओ मुझे अरे कोई साख को बुजाओ फिर देखते ही देखते वो गाउन पूरी तरह जलकर राख के डेर में बदल जाता है उसके बाद सोनियापरी राजकुमारी के कटे हुए हाथों को फिर से उनके शरीर में जोड देती है उसके बाद परी हवा में उड़ते हुए पास के गाउं पहुन जाती है और वहां मौझूद सभी गंजी लड़कियों के सर पर सुंदर बाल प्रकट कर देती है साथियन सभी को डेर सारे सोने के सिक्के देकर वापस परी देश चली जाती है इस तरह उस घमंडी ग